Good evening students. Today we'll do the reading of the lesson Africa ka Gandhi lesson 5 class 5 Gunjan book. In our next video we'll see the explanation. Africa ka Gandhi. छह सीटों वाला एक हवाई जहाज उड़ान भर रहा था। रिचर्ड स्टेगल टाइम्स मैगजीन के एडिटर और मदीबा उसमें यात्रा कर रहे थे। दक्षिण अफ़्रीका का स्थानीय भाषा में मदीबा का अर्थ होता है पिता के समान सम्माननीय। मदीबा जहाज में बैठकर अखबार पढ़ने लगे। उन्हें अखबार पढ़ना बहुत प्रिय था। वह हर छोटी से छोटी खबर भी पढ़ते थे। जहाज ऊपर उड़ रहा था, तभी उन्होंने देखा कि जहाज के पंखे पर लगे प्रोपेलर ने काम करना बंद कर दिया है। मदीबा ने रिचर्ड से कहा, ये सूचना पायलट को देनी चाहिए। ऐसा कहते वक्त उनकी आवाज़ हमेशा की तरह संयत थी। रिचर्ड बहुत डर गए थे क्योंकि प्रोपेलर बंद होने का मतलब था कि जहाज क्रैश हो सकता है। वह उठे और पायलट को बताने के लिए कैबिन की तरफ भागे। जब वे वापस आए तो देखा मदीबा अभी भी अखबार पढ़ रहे थे। रिचर्ड ने बताया, पायलट को मालूम चल गया है और वह आपातकाल लैंडिंग के लिए नज़दीक के एयरपोर्ट से संपर्क करने की कोशिश कर रहा है। मदीबा ये सुनकर फिर अखबार पढ़ने लग लग गए। मौत का डर रिचर्ड के चेहरे पर साफ पढ़ा जा सकता था। वहीं मदीबा बेखबर होकर जैसा कुछ हुआ ही ना हो अखबार पढ़े जा रहे थे। जहाज को सकुशल उतार लिया गया था। उतरने के बाद रिचर्ड ने हिम्मत करके मदीबा से पूछा, क्या आपको डर नहीं लगा था? मदीबा का जवाब था, डर? मैं अंदर ही अंदर कांप रहा था रिचर्ड, पर अगर जाहिर कर देता तो तुम, पायलट और दूसरे सब लोग घबरा जाते। तब रिचर्ड ने कहा, आज मुझे समझ आया कि साहस क्या होता है। अपने डर को चेहरे पर ना आने देना ही साहस है। अगर लोग किसी को आदर्श मानते हैं तो उसका आचरण ही देखा जाता है। आप ये बात हमेशा याद रखते हैं। ऐसे साहसी थे मदीबा, यानी दक्षिणी अफ़्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति nelson मंडेला, जिन्हें लोग प्यार और सम्मान से मदीबा कहते हैं। मंडेला का जन्म 18 जुलाई 1918 को मेवेज़ो के प्रांत दक्षिण अफ़्रीका में माबाशे नदी के किनारे बसे छोटे से गांव में हुआ था। बचपन से ही वह दृढ़ संकल्पी, विद्रोही प्रवृत्ति के और हिंसा के विरोधी थे। कॉलेज में पढ़ाई के दौरान छात्र अधिकारों के प्रति मुखर थे और इस तरह की गतिविधियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते थे। उन्हें Africa ka Gandhi भी कहा जाता है। दुनिया भर में शांति दूत के नाम से प्रसिद्ध मंडेला की रंगभेद की लड़ाई को भुलाया नहीं जा सकता। Kusum Agarwal. So hope you would have able to read the lesson. So read one or two times. In the next video we'll see the explanation. Thank you students.